जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक पंचांग प्रस्तुत करते हैं। आज दिनांक 27 जुलाई सन 2023 है। महर्षि संवत्सर 106 चल रहा है। विक्रम संवत 2080 के अंतर्गत दक्षिणायन वर्षा ऋतु अधिक श्रावण मास शुक्ल पक्षी आज नवमी तिथि है। दस बज के दस मिनट दिन पर्यंत रहेगी, तत्पश्चात दसवीं तिथि रहेगी। आज दिन गुरुवार है। आज विशाखा नक्षत्र है, नौ बजकर सोलह मिनट रात्रि पर्यंत, तत्पश्चात अनुराधा नक्षत्र शुरू होगा। आज शुभ योग है दस बजकर चौंतीस मिनट दिन पर्यंत, तत्पश्चात शुक्ल योग शुरू होगा। आज कौलव करण है दस बज के दस मिनट दिन पर्यंत, तत्पश्चात तैतिल करण शुरू होगा। सूर्योदय का समय है पाँच बजकर बाईस मिनट प्रातः, सूर्यास्त का समय है छः बजकर अड़तीस मिनट सायं। राहु काल का समय है एक बजकर तीस मिनट से तीन बजे दिन में। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल। मेष राशि, क्रियान्वित बने रहना आपके कार्यों को नई दिशा प्रदान करेगा तथा पिछले समय पर चल रही परेशानियां भी दूर होंगी। पारिवारिक जिम्मेदारियों को आप बखूबी निभाने में सक्षम होंगे। अपने बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद व स्नेह आपके लिए वरदान साबित होगा। लेन देन संबंधी मामलों में सावधानी बरतें। आपके ही कुछ विरोधी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से तनाव दे सकते हैं। कोशिश करके इन बातों को हावी न होने दें तथा अपने कार्य को समय से करने का प्रयास करें। वृषभ राशि, तरोताजा बने रहने के लिए मन मुताबिक कामों में भी समय बिताएं। इससे आप ऊर्जावान महसूस करेंगे। मेहनत और मनोबल से रूटीन व्यवस्थित कर लेंगे। इस समय अपने वित्तीय कामों पर ध्यान देना आपके लिए भविष्य के लिए बहुत लाभदायक सिद्ध रहेगा। घर परिवार के जिम्मेदारियों निभाने करने में कुछ कठिनाइयाँ आ सकती हैं। कुछ भी महत्वपूर्ण निर्णय आज स्थगित ही रखें। व्यर्थ के कार्यों में समय बिल्कुल ना गंवाएं और अपने परिवार में सभी लोगों का स्वास्थ्य पर ध्यान रखें। मिथुन राशि, लाभदायक योग बन रहे हैं। मेहनत और ठोस कार्य योजना दोबारा अपनी गतिविधियों को व्यवस्थित करने में सफल रहेंगे। आपको ऐसा महसूस होगा कि शायद कोई दैवी शक्ति का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। आप अपना बजट भी संतुलित बनाए रखने में सक्षम रहेंगे। सरकारी नियमों की अवहेलना ना करें, वरना किसी मुसीबत में भी फंस सकते हैं। परिवारजनों के ज़रूरत का भी ध्यान रखना आपका कर्तव्य बनता है। कर्क राशि।
खुशखबरी मिलने से आपके मन में प्रसन्नता होगी और आत्मविश्वास बढ़ेगा। ज्ञानवर्धक समय है। महत्वपूर्ण लोगों के साथ संपर्क आपके लिए लाभकारी साबित होंगे। सकारात्मक बदलाव होने के लिए आत्मनन और आत्मचिंतन की भी जरूरत है। सिंह राशि, पिछले कुछ समय से घरेलू व्यवस्था को लेकर चल रही समस्या दूर होगी तथा अपने किसी भी कार्य में अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन आपके लिए कल्याणप्रद साबित होगा। दूसरों के विवाद मुद्दों में दखल ना दें, क्योंकि संबंध बिगाड़ने या मानहानि होने जैसी आशंका है। अपने प्रतिद्वंदियों की गतिविधियों से अनभिज्ञ ना रहें, सतर्क रहें, अपने कार्य में आप लगे रहें। कन्या राशि, आपके ऊपर आज कुछ विशेष जिम्मेदारियां आएंगी और आप उनका बखूबी निर्वहन करेंगे। काम में फुर्ती और आत्मविश्वास द्वारा सफलता और खुशी मिलेगी। विद्यार्थियों को अपना कोई प्रोजेक्ट पूरा हो जाने से सुकून, राहत भी प्राप्त होगी। तुला राशि, अपने लक्ष्य का प्रतिबिंब में करने के लिए उत्तम समय है। मन में अच्छे विचार रहने दें। सकारात्मक ऊर्जा भी महसूस होगी। आपको जीवन के महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने में भी मदद मिलेगी। धार्मिक आध्यात्मिक गतिविधि में भी कुछ समय जरूर दें। ध्यान, साधना, पूजा पाठ का सहारा लें, योग अनु करें तो आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। पारिवारिक मामलों में व्यवस्था बनाए रखें। किसी प्रकार से मनमुटाव करने से दूर रहें। वृश्चिक राशि, दिन की शुरुआत में ही कई गतिविधियां आपकी प्रतीक्षा में रहेंगी। आप उन्हें बेहतरीन तरीके से व्यवस्थित भी कर लेंगे। सिर्फ भावुकता की बजाय चतुराई और विवेक से काम लें। बच्चों की किलकारी संबंधी शुभ सूचना मिलने से परिवार में उत्सव भरा माहौल आपका रहेगा। कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले गहन विचार विमर्श करना होगा। साथ ही किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह लेकर के यदि आप कार्य करेंगे तो उत्तम फायदेमंद रहेगा। धनु राशि, अनुकूल समय है। संबंधियों अथवा पड़ोसियों के साथ चल रहे वाद विवाद को सुलझाने का अच्छा मौका मिला है। प्रसन्न करने के मन चाहे कार्य समय पर पूरे हो सकते हैं। उच्च शिक्षा के लिए प्रयासरत विद्यार्थियों के लिए कोई खुशखबरी भी मिलेगी। कभी-कभी किसी खास कार्य को संपन्न करने में दिक्कत अवश्य आएगी, लेकिन अपने कार्य को आप पूर्ण तरीके से निभा पाएंगे। सामाजिक गतिविधियों से कुछ दूरी बना करके रखते हैं तो अति उत्तम है। मकर राशि।
वर्तमान परिस्थितियों के अनुसार अपनी दिनचर्या में भी बदलाव लाना आपको नया दृष्टिकोण देगा। कोई खुशखबरी भी मिलने वाली है। युवा वर्ग को अपने किसी कार्य में सफलता मिलने से राहत प्राप्त होगी, मानसिक सुख की प्राप्ति होगी और किसी एकांत धार्मिक स्थानों पर समय जरूर बिताएं। भगवान का जप नाम कीर्तन करें तो जो परेशानी है उससे मुक्ति मिलेगी। कुंभ राशि, व्यक्तिगत तथा व्यवसायिक जीवन के बीच स्वास्थ्य संतुलन रहेगा। कोई भी कार्य करने से पहले उसकी पूरी योजना बना लेना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। और इस समय मुलाकात को लेकर थोड़ा सा महसूस करेंगे, नेगेटिव फीलिंग करेंगे। वरिष्ठ लोगों के मान सम्मान को ध्यान में रखें तथा वाद विवाद में पड़ने की बजाय मौन रहें। परिवार से संबंधित व्यवस्था बनाए रखने में कुछ व्यवधान रहेंगे, परंतु समय आने पर आपकी सारी स्थितियां अनुकूल हो जाएंगी। अधिक चिंता से बचें। मीन राशि, दिन भर पारिवारिक तथा सामाजिक गतिविधियों में व्यस्तता रहेगी। अपने कार्य को, अपने कार्यशैली की सराहना होगी। समाज में मान सम्मान प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी और किसी नए मित्र का आगमन आपके जीवन में हो सकता है, उससे भी आपकी खुशी होगी। यह रहा द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय महर्षि।